दोस्तों, जहाँ तक हम सभी जानते हैं कि हमारे इस धरती पर अब डायनासोर नहीं है, लेकिन आप क्या जानते हैं कि दुनिया में कुछ ऐसे भी जीव जंतु रह गए हैं जो कि डायनासोर के समय से ही हैं और उन्हें हम डायनासोर की लिस्ट में शामिल कर सकते हैं। तो, तो आज हम आपको एक ऐसी छिपकली के बारे में बताने वाले हैं जो कि दुनिया की सबसे बड़ी छिपकली है और ये डायनासोर के समय से अभी तक है। इसका नाम KOMODO Dragon है, जो कि काफ़ी ज़्यादा खूंखार जानवरों में से आती है और इतनी खतरनाक होती है कि अगर ज़मीन के अंदर किसी का शव भी है तो उसे भी नहीं छोड़ती है। तो इस वीडियो में हम आपको KOMODO Dragon से जुड़ी हुई कुछ ऐसी ऐसी बातें बताने वाले हैं जिनको देखकर आप चौंक जाएंगे। तो उम्मीद करते हैं कि आप वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर करें। दोस्तों, चीते की रफ्तार के बारे में आप तो काफ़ी सुन चुके हैं। आज हम आपको इस वीडियो में एक ऐसी छिपकली के बारे में बताएंगे जो कि 12 मील प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकती है। आपको लग रहा होगा कि दीवार पर चलने वाली छिपकली में इतनी फुर्ती कैसे आएगी, लेकिन हम जिस छिपकली की बात कर रहे हैं उसकी तस्वीर देखकर आपको लगेगा ये तो किसी मगरमच्छ से कम नहीं है। जी हाँ, हो सकता है कि आप इसे छिपकली मानने के लिए तैयार ही ना हो। इसका नाम KOMODO Dragon है। ये मुख्य रूप से इंडोनेशिया के कोमोडो आइलैंड पर पाई जाती है। इसे धरती की सबसे बड़ी छिपकली कहा जाता है। इसकी लंबाई लगभग 10 फीट से भी लंबी होती है। पहली बार इनके बारे में ऑस्ट्रेलिया में पता चला था। स्टडी बताती है कि ये पचास हजार साल पहले ऑस्ट्रेलिया से गायब हो गए थे। बताते हैं कि इस ड्रैगन के मुंह में एक खतरनाक बैक्टीरिया पाई जाती है और ये जिसे काट ले उसकी मौत सुनिश्चित है। जहरीली छिपकली बड़े-बड़े शिकार को भी अपना निवाला बना सकती है। ये खूंखार इतनी होती है कि एक बार मुंह में फंसने के बाद जानवर भले ही जान बचा कर भाग जाए, लेकिन इसके जहर से उसकी मौत होनी तय है। ऐसे में ये मस्ती वाली चाल से उस जख्मी शिकार के पीछे गंध सूंघते हुए पहुंच जाती है, क्योंकि इन्हें पता होता है कि वो ज़्यादा दूर नहीं जा सकता। ये बड़े भालू और भैंस को भी मार सकती है। कुछ हाथी विलुप्त हो चुके हैं जिनके बारे में कहा जाता है कि KOMODO Dragon ने ही उन्हें ख़त्म कर दिया। शिकार करने का इनका अलग तरीका होता है। ये छिप कर इंतजार करते हैं, जैसे ही कोई जानवर करीब आता है तो ये जहरीली मुंह खोलकर लपकती हैं। इनके साठ दांत होते हैं और इनकी स्किन के नीचे छोटी-छोटी हजारों हड्डियां होती है। ऐसे में इनका शरीर खुद ही ढाल का काम करता है। ये अपने वजन का अस्सी फीसदी मांस एक बार में खा सकती हैं। इनका पाचन प्रक्रिया स्लो होता है। ऐसे में ये एक बार शिकार करने के बाद धूप सेकती हैं जिससे वो पच जाए। एक बार खाने पर ये महीने भर ऐसे ही रह सकती है। ये इतने बड़े शिकारी होते हैं कि छः मील दूर से ही सूंघ लेते हैं और ज़मीन पर चलते समय दफन शव को भी नहीं छोड़ते हैं।
तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि अब तक आपको समझ आ चुका होगा कि KOMODO Dragon कितना खतरनाक है और आप कभी भी इनका सामना करना नहीं चाहेंगे, क्योंकि ये काट लें तो आप चाहे तो वहाँ से बच के निकल सकते हैं, लेकिन आपकी मौत तय है। तो वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें।